हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel naina boutique में। दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम फिटिंग वाला कुर्ता कटिंग करने वाले हैं और बिल्कुल फिटिंग यानी कि एकदम मस्त फिटिंग वाला कुर्ता कटिंग करेंगे। तो इससे पहले आप जान लें इसका नाप। दोस्तों इसकी जो लंबाई है वो है यहाँ पर 35 इंच, आस्तीन है यहाँ पर 22 इंच, आस्तीन की गोलाई है 10 इंच, शोल्डर है इसका 17.5 इंच और कॉलर है 14.5 इंच, चेस्ट है 34 इंच, पेट है इसका 30 इंच, हिप है 34 इंच, दामन है 22 इंच। ठीक है, आपने यहाँ पर नाप सुनी लिया होगा। उसके बाद यहाँ पर हम इस तरीके से यहाँ निशान लगाएंगे। ठीक है, निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम जो भी हमारा नाप सबसे ज़्यादा होगा, जैसे चेस्ट होएगी या हिप होएगी, उसके हिसाब से हम बिछा लेंगे। जैसे इसकी जो हिप है और चेस्ट है वो बराबर है तो वो है चौंतीस इंच, चौंतीस का फोर भाग एक चौथाई करते हैं तो दोस्तों होता है साढ़े आठ इंच। उसके अलावा हम ढाई इंच एक्स्ट्रा और करके कपड़े को इस तरीके से बिछा लेंगे। ठीक है, अब दोस्तों इसकी जो लंबाई है वो है पैंतीस इंच, थर्टी फाइव। तो इस तरीके से हम यहाँ पर रखेंगे और पैंतीस इंच पर लगाएंगे एक निशान। निशान लगाने के बाद में यहाँ पर हम अब रखेंगे इसका आर्मोल। जो आर्मोल रखेंगे वो रखेंगे हम चेस्ट के हिसाब से। चेस्ट है इसकी चौंतीस इंच, चौंतीस का फोर भाग करेंगे, एक चौथाई साढ़े आठ पे निशान लगा देंगे इस तरीके से। अब हमने यहाँ लगाया ऊपर वाला एक निशान, ठीक है, यानी कि शोल्डर वाला। उसके बाद लगाया यहाँ पर आर्मोल वाला, यानी कि चेस्ट जहाँ से नपेगी। उसके बाद नापेंगे हम यहाँ पर साढ़े छः इंच पेट का और नापेंगे हिप का। ठीक है, साढ़े छः इंच ये हो गया, यानी कि तेरह इंच पे लगा दिया। अब यहाँ पर इस तरीके से लगाएंगे एक निशान और यहाँ लगाएंगे पेट वाला और ये लगाएंगे हिप वाला। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर निशान लगा लिया। सबसे नीचे है हमारा ये लंबाई का निशान। उसके बाद में यहाँ पर हम रखेंगे एक निशान, इस निशान से नीचे रखेंगे पौने दो इंच पे और इसको भी बिल्कुल सीधा सीधा कर लेंगे इस तरीके से। अब दोस्तों इसका जो शोल्डर है यानी कि तीरा है वो है साढ़े सत्रह इंच, तो साढ़े सत्रह का हम हाफ कर लेंगे तो यहाँ पर हो गया आठ आठ सोलह सत्रह, साढ़े सत्रह, यानी कि ये हो गया पौने नौ इंच। आधा इंच लेंगे सिलाई मार्जिन। उसके बाद में यहाँ पर चेस्ट है हमारी चौंतीस इंच, पेट है यहाँ पर तीस इंच, हिप है चौंतीस इंच। ठीक है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा बिल्कुल फिट वाला एकदम कुर्ता जिसमें बिल्कुल भी लूजिंग नहीं होगी और आपको बड़ा अच्छा फिटिंग महसूस होगी पहनने के बाद। तो यहाँ पर चौंतीस इंच है, चौंतीस का करेंगे हम फोर भाग, एक चौथाई होता है साढ़े आठ इंच। इसमें हम जो लूजिंग देंगे ना वो केवल देंगे यहाँ पर सवा इंच की और मार्जिन भी इसी में ऐड है। तो ऐसे ही हमें यहाँ पर लगाना है तीस इंच, तीस इंच का फोर भाग करेंगे, एक चौथाई होता है साढ़े सात इंच। उसके बाद में यहाँ पर भी सवा इंच देंगे। अब हिप पे आएंगे तो हिप है यहाँ पर चौंतीस, चौंतीस का फोर भाग एक चौथाई साढ़े आठ इंच और यहाँ पर भी देंगे सवा इंच। ठीक है, अब इसका जो दामन है पल्लू वो रखेंगे हम बाईस इंच, तो बाईस का हाफ करेंगे ग्यारह इंच। ठीक है, अब इसको इस स्केल से निशान लगा देंगे, ये देखिए इस तरीके से।
अब यहाँ पर जो इसका शोल्डर है वो है यहाँ पर साढ़े सत्रह इंच, हमने आधा इंच का मार्जिन दिया तो हो गया साढ़े अट्ठारह इंच। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कॉलर है वो है यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर निशान लगाएंगे दो इंच पे और ऐसे में भी लगाएंगे दो इंच पे, क्योंकि हाला हमारा बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। हम बात को कटिंग कर लेंगे अगर छोटा रहा तो। और यहाँ से यहाँ क्रॉस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम आर्मोल की गोलाई देंगे, ठीक है, पौने तीन इंच पे, और इस तरीके से शेप दे देंगे। यहाँ पर एक निशान लगाएंगे, एक इंच हम यहाँ पर आगे जाके इस तरीके से गोलाई दे देंगे, ठीक है। गोलाई देने के बाद जो यहाँ पर हमारी घोंच है इसको कर लेंगे इस तरीके से गोल, ठीक है, यहाँ पर घोंच नहीं आना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे निशान लग चुके हैं। अब इसकी हम कर लेते हैं कटिंग। अब फ्रेंड यहाँ पर हमने अपना सामना कटिंग कर लिया है। अब हम कटिंग करेंगे इसकी बैक। तो बैक कटिंग करने के लिए हम अपने कपड़े को इस तरीके से बिछा लेंगे इस प्रकार। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपनी बैक कटिंग करने के लिए इस तरीके से बिछा दिया है फ्रंट को। और उसके बाद में यहाँ पर हम अब अपनी टीक बताएंगे आपको कि टीक हमारी कितनी होना चाहिए ऊपर की साइड में। तो दोस्तों इस तरीके से हम बराबर करके बिछाएंगे। सबसे पहले लगाएंगे पट्टी का निशान। तो दोस्तों इसकी लेंथ जो कुर्ते की है, दोस्तों जो कुर्ते की लेंथ है वो है यहाँ पर पैंतीस इंच। तो पैंतीस इंच के हिसाब से हम रखेंगे यहाँ पर दस इंच, ठीक है, कुर्ते की पट्टी। अब दोस्तों हमें अपनी बैक पार्ट में उठाना है ढाई इंच, यहाँ भी रखेंगे ढाई इंच। और देखो जो ये शोल्डर का ये कोना है, ठीक है, यहाँ से हम बिल्कुल सीधा करके एक निशान लगाएंगे और आपको आधा इंच जाके यानी कि ढाई इंच के बीच में यानी कि सवा इंच पे इस तरीके से आधा इंच से थोड़ा सा एक सौ ज़्यादा निशान क्रॉस करना होगा और इस तरीके से निशान लगा लेंगे इस प्रकार, ठीक है। यहाँ से रखेंगे दो इंच और इसको भी यहाँ पर गोलाई दे देंगे, ठीक है। गोलाई देने के बाद में अब यहाँ पर जो आर्मोल की गोलाई देंगे वो देंगे डेढ़ इंच पे और इस तरीके से निशान लगाएंगे और यहाँ पर भी गोलाई दे देंगे। अब दोस्तों हम रखेंगे पॉकेट का मुंह, ठीक है। तो यहाँ से देखो लेंगे हम छः इंच इस जगह से और यहाँ पर रखेंगे छः इंच, यहाँ पर रखेंगे ढाई इंच। अब हम दोस्तों अपनी बैक को कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर अपनी बैक कटिंग कर ली है। यहाँ पर लगा देंगे एक कट, एक कट यहाँ लगाएंगे और एक कट यहाँ लगाएंगे, ठीक है। ये हमने यहाँ कट लगा लिए हैं। कट लगाने के बाद में अब इसमें रह गई हमारी स्लीव्स और रह गई साइड पॉकेट। अगर आपसे ये कटिंग करना नहीं आती तो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके उसको सीख सकते हैं और वीडियो को देख सकते हैं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.